जो अब मैया सम्मान की बात कर रहे हैं, मैया इस बार तस्वीर बदलने वाली है और ये तस्वीर ये बदलने वाली है कि भाजपा का पत्ता साफ होने वाला है और महागठबंधन की सरकार अब आने वाली है।
आप कह रही हैं कि मैया भाग्य बदलने वाली है, मैया के अकाउंट में डायरेक्ट पैसा जा रहा है। बीजेपी के प्रदेश अध्यक्ष हैं बाबूलाल मरांडी, वे लगातार कह रहे हैं कि ये बंटी बबली की सरकार है। आपको और हेमंत जी को टारगेट करते हुए ये कहा जा रहा है, आप भी ये सुनी होंगी, आपको कैसा लगता है? कह रहे हैं कि बंटी बबली मिलकर इस राज्य को ठग रहे हैं।
आप मुझे ये बताइए कि ऐसी चीज़ें जो हम अपनी jharkhand की जनता के लिए सीधा लाभ उनके अकाउंट में दे रहे हैं, तो इसमें तकलीफ भारतीय जनता पार्टी को क्यों हो रही है?
बीजेपी तो कह रही है कि हम लोग ही शुरू किए, पहले मध्य प्रदेश में शुरू हुआ, उसी का कॉपी पेस्ट है। और
अच्छा अच्छा ठीक है, उनका कॉपी पेस्ट है।
कई चीज़ें हुई इस पाँच साल के दौरान, कई लोग jmm के जो मजबूत लोग थे वो चले गए, परिवार के भी आपके लोग चले गए। इससे क्या कमज़ोर हुआ? कभी लगा कि अब धीरे धीरे हम लोग कमज़ोर हो रहे हैं या फिर और मजबूत होते चले गए?
देखिए
नौकरी और रोजगार को लेकर क्या लगता है कि उस मामले में आप सचमुच में आप लोग बैकफुट पर हैं? चूँकि सालाना पाँच लाख नौकरी, बेरोजगारी भत्ता का वादा हुआ था, युवा आक्रोशित हैं, पूछ रहे हैं कि ठीक है आप कर रही हैं सब कुछ हुआ, लेकिन नौकरी, बेरोजगारी भत्ता ये तो नहीं मिल पाया है।
क्या?
जामताड़ा के विधायक हैं इरफान अंसारी, उन्होंने सीता सोरेन के खिलाफ बयान दिया है, रिजेक्टेड माल का है।
अच्छा,
बीजेपी प्रेस कॉन्फ्रेंस करके अभी जिस दिन नॉमिनेशन था उसका, आप इसे कैसे देखती हैं?
ये कब हुआ? अच्छा।
क्या जब हेमंत जी जेल में थे लोकसभा चुनाव से पहले, आपकी इसी गिरिडीह के धरती से मुझे याद है मैं आया था उस कार्यक्रम में, आपकी राजनीति में एंट्री हुई थी, और अब जब हम लोग बात कर रहे हैं ऐसा लग रहा है कि अब बहुत अनुभवी हो गई हैं आप।
जी। जी जी। <laughs>
जिस दिन हेमंत जी की अरेस्टिंग हुई उसके बाद का जो पूरा खालीपन है उसे आप कैसे भर पाई और कैसे इतनी मजबूती के साथ खड़ी हुई?
जी।
चूँकि ये हर महिला को इस बात को जानना चाहिए। तब जबकि मैं भी शादीशुदा हूँ, आठ बजे के बाद अगर घर नहीं जाता तो वाइफ फ़ोन कर देती है। आप जब ये फील करती होंगी कि दिन भर हो गया, आप शाम को हेमंत जी आएंगे, उस समय क्या फील होता था और कैसे उसके बाद फिर आगे बढ़ पाती थी? मेरे साथ बात करने के लिए कल्पना मुर्मू सोरेन हैं। कल्पना मुर्मू सोरेन परिचय की कोई मोहताज नहीं है। jharkhand की राजनीति में इनकी एंट्री तब हुई जब hemant soren जेल में थे और जेल में रहने के बाद kalpana soren इसी गिरिडीह की धरती से राजनीति में एंट्री की और उसके बाद जो लोकसभा का चुनाव हुआ उसका क्या परिणाम हुआ सब कोई ने देखा और उसका क्रेडिट कहीं ना कहीं कल्पना मुर्मू सोरेन को भी गया। चूँकि लोकसभा चुनाव के दौरान ही गिरिडीह में उपचुनाव था, उपचुनाव के मैदान में kalpana soren उतरी थी, वहां से चुनाव जीती। अब jharkhand में विधानसभा का चुनाव होना है, तय होना है कि किसकी सरकार बनेगी और कल्पना मुर्मू सोरेन फिर से jharkhand मुक्ति मोर्चा की गांडे से उम्मीदवार बनी है। लेकिन उम्मीदवार गांडे की हैं, लेकिन कल्पना मुर्मू सोरेन की नज़र और जनता की नज़र kalpana soren की पूरे jharkhand की जनता की है। हमारे साथ बात करने के लिए हैं मैडम, बहुत स्वागत है Followup में।
बहुत बहुत धन्यवाद है और जोहार है आपको और आपके पूरे श्रोताओं को भी जोहार है।
तो दो जब हेमंत जी जेल में थे, लोकसभा चुनाव से पहले आपकी इसी गिरिडीह के धरती से मुझे याद है मैं आया था उस कार्यक्रम में, आपकी राजनीति में एंट्री हुई थी। और अब जब हम लोग बात कर रहे हैं, ऐसा लग रहा है कि अब बहुत अनुभवी हो गई हैं आप।
<laughs> देखिए, अनुभवी नहीं हूँ मैं। आ, मैं ये कह सकती हूँ ये राजनीति कैसा गहरा समंदर है, अगर आप इसमें जितना गोते लगाएंगे ना तो आपको और अलग गहराई नज़र आएगी और गहराई नज़र आएगी। और ये जगह है सीखने की, ये हमें बहुत अलग-अलग बातें सिखाता है और यहाँ सीखने का इतना अपार क्षमता है। आप में लगन अगर हो और आप श्रद्धा के साथ, अगर इस लगन के साथ आप इसमें गोता लगाना चाहें तो ये बहुत गहरा है और अपार क्षमता है और बहुमूल्य यहाँ पे रत्न छुपे हुए हैं। आप कौन सा रत्न आपको कब मिल जाए आप कह नहीं सकते हैं।
मुझे याद है कि 2019 में जब हेमंत जी शपथ ले रहे थे तब दर्शक दीर्घा की तरफ आप बैठी थी, उस समय मैं आपका इंटरव्यू भी किया था, आप मोबाइल से रिकॉर्ड कर रही थी और मुस्कुरा रही थी।
हाँ जी।
अब 2024 में तस्वीरें बदल गई है, अब आप मंच पर हैं, एक मोर्चा अगर हेमंत जी संभाले हैं तो दूसरे मोर्चे पर kalpana soren हैं।
हाँ जी।
ये जो बड़ा अंतर हुआ, क्या kalpana soren इसके बारे में सोची थी कभी?
देखिए, मैं अगर आपको बताऊं, मैं, मेरी जब शादी भी हुई थी तो, अ, राजनीतिक बहुत बड़ा परिवार है, मैं तो बहुत ज़्यादा जानती भी नहीं थी। और जब मैंने धीरे-धीरे समझा और धीरे-धीरे जाना और उसके बाद देखा कि राजनीति शायद मेरे लिए है ही नहीं और मैं अपने शिक्षा के क्षेत्र पे अपने बच्चों का परिवार, परिजनों के सबके साथ रहती थी और मैं उसमें खुश भी थी। कहीं ना कहीं, अ, जब ये साल की शुरुआत होती है ऐसे, तो जब बदलता है सब चीज़ 31 जनवरी, उसके बाद से सब कुछ बदल गया। और जो शायद kalpana soren पहले थी वो उसके बाद नहीं रही। और जैसे आपने कहा कि मेरी 4 मार्च को यहाँ गिरिडीह में पहली सभा थी, तो थोड़ी सी मैं इमोशनल भी हो गई थी और कहीं ना कहीं, अ, गृहिणी क्या कर सकती है, लेकिन jharkhand की जनता ने जो उस सभा में भी लोगों ने मुझे प्यार दिया और एक विश्वास जताया मेरे ऊपर और मुझे ऐसी ताकत दी जिससे मैं लड़ पाई।
हम्म।
और लड़ने की जो क्षमता मैंने यहाँ पे रह कर के सीखी या लोगों से बात करके सीखी, वो आज मैं महसूस करती हूँ कि किस तरीके से हमारे दिशम गुरु शिबू सोरेन जी लड़ते थे। जब कोई सपना भी नहीं देखा था कि jharkhand को कोई अलग भी कराना है, ऐसा कोई राज्य भी सोचना है, वो विश्वास था उनके अंदर में। और वो विश्वास उनको कौन दिया था? हमारी jharkhand की जनता दी थी। और उन्होंने उस विश्वास के साथ अपने संघर्ष को आगे बढ़ाया। hemant soren जी ने भी लड़ा और 2019 में जब डबल इंजन की सरकार हटी और हेमंत जी के ऊपर एक पूरी बागडोर आई, और उस समय भी jharkhand की जनता ने पूरा विश्वास जताया hemant soren जी के ऊपर।
फिर एक ऐसा वक्त आता है 2024, जो सारी कहानी आपको पता है, और मैं आई। अब मुझे भी लगता है कि jharkhand की जनता ने इस बार मुझ पे विश्वास अगर जताया है तो मैं बहुत ऋणी हूँ। आप नहीं समझ सकते कि एक ज़िम्मेदारी राजनीतिक तौर पर अगर एक ज़िम्मेदारी किसी की होती है तो कोई एक विशेष वर्ग की नहीं होती, पूरा समाज होता है। बच्चे होते हैं, महिलाएँ होती हैं, भाई होते हैं, बड़े बुज़ुर्ग होते हैं, युवा होते हैं। तो ये ज़िम्मेदारी बहुत भारी होती है। और आज जो प्यार मिल रहा है, मैं अपने आप को बहुत, मतलब मैं आभार करना चाहती हूँ कि इतने कम समय में उन्होंने इतना प्यार दिया। और एक जैसे बोलते नहीं है कि एक स्कूल में अगर फर्स्ट टर्मिनल ख़त्म हो गया, सेकंड टर्मिनल ख़त्म हो गया और एक नए बच्चे का एडमिशन होता है, अभी फाइनल टर्म आने वाला है, तो वैसी हालत और ऐसी एक नए विद्यार्थी की जो हालत होती है वो मेरी थी। लेकिन मुझे जिस तरीके से टीचर्स का एक बच्चे को उसके क्लासमेट्स का उसको सपोर्ट मिलता है, वैसा ही समर्थन मुझे jharkhand की जनता के साथ महागठबंधन के लोगों के का मिला और आदरणीय दिशम गुरु जी का आशीर्वाद मिला, मेरी सास का आशीर्वाद मिला, मेरी ननद का आशीर्वाद मिला, मेरे माता पिताजी का मिला, मेरे परिजनों का मिला, शुभचिंतकों का मिला। तो मैं ये कहना चाहती हूँ कि अब ताकत धीरे धीरे आ रही है और जो ज़िम्मेदारी मेरे पर और विश्वास जताने का काम किया है उस पर मैं ज़रूर अपना हंड्रेड तो नहीं, मैं बोलूँगी थाउजेंड परसेंट तो पूरा दूँगी।
जिस दिन हेमंत जी की अरेस्टिंग हुई उसके बाद का जो पूरा खालीपन है उसे आप कैसे भर पाई और कैसे इतनी मजबूती के साथ खड़ी हुई?
जी।
चूँकि ये हर महिला को इस बात को जानना चाहिए। तब जबकि मैं भी शादीशुदा हूँ, आठ बजे के बाद अगर घर नहीं जाता तो वाइफ फ़ोन कर देती है। आप जब ये फील करती होंगी कि दिन भर हो गया, आप शाम को हेमंत जी आएंगे, उस समय क्या फील होता था और कैसे उसके बाद फिर आगे बढ़ पाती थी?
देखिए, मैं ये समझती हूँ कि अगर कोई भूखा होता है, अगर आपको भूख लगती है, मान लीजिए कि आप बहुत दिन से किसी व्यक्ति ने बहुत खाना नहीं खाया है, अगर आप उसको सूखी रोटी भी देते हैं तो उसकी भूख की, मतलब वो सूखी रोटी भी उसके लिए एक पराठे के बराबर होती है, वो एक सूखा निवाला उसकी भूख को मिटाता है। अगर कोई बहुत प्यासा होता है तो पानी की शायद एक बूंद जो होती है उसके उस प्यास को पूरा मिटाने का काम करती है, एक भाव होता है। तो मुझे लगता है कि कहीं ना कहीं लड़ने की भावना, वो जो आप लोग आजकल एक नया मुझे बोलते रहते हैं ना कि kalpana soren ऐसे क्यों हो गए, शायद वो पाँच महीने मुझे बहुत ज़्यादा मजबूत कर दिया मानसिक रूप पे कि बिना लड़े कुछ नहीं मिलने वाला है। अगर jharkhand को अलग करने के लिए बाबा ने इतने वर्षों तक लड़ाई लड़ी, अगुआ साथी आंदोलनकारियों ने लड़ा, अपने परिवारों से दूर रहे, इतना समर्पण, इतना त्याग, इतनी तपस्या की, तो कहीं ना कहीं प्रेरणा वहीं से मिली मुझे। और जैसे मैं आपको बताना चाहूँगी कि हमारे jharkhand की जो वीर शहीद हैं, अगर आप उनकी गाथा को समझने का प्रयास करेंगे तो क्या था उस वक्त? एक तिलका बाबा हो गए, सिद्धू कान्हू हो गए, ऐसे सारे लोग हो गए, क्या था उनके पास में? अपने ऊपर सिर्फ विश्वास, आत्मविश्वास। अगर आपके पास कोई संसाधन नहीं भी है, उसके बाद भी अगर आपके ऊपर आप टूट रहे हैं, विषम परिस्थिति है, आपके अगल-बगल ऐसा माहौल हो चुका है कि आपको लगता है कि कोई आपका साथ नहीं दे रहा है, तो आपको अपना खुद का साथ देना है और ये आत्मविश्वास आपको आगे बढ़ाएगा। क्योंकि जिस तरीके से कहते हैं, उगते हुए सूरज को सब प्रणाम करता है, और जो वो सफ़र सूरज ने रात हो कर के और वो सफ़र अंधेरे में काटा, ऐसे वो अंधेरा होता नहीं है, वो अपने ही तरीके से चल रहा होता है, आपके देखने का नज़रिया अलग होता है। तो ये जो विषम परिस्थिति हमें और ज़्यादा मजबूत करती है, दृढ़ संकल्पित करती है कि आपकी नज़र कहाँ पे है। आपकी नज़र अगर आपके लक्ष्य पे है तो आपके अगल-बगल क्या चल रहा है, मुझे नहीं लगता कि उसका कोई ख़ास असर पड़ता है। बस आपका सीधा लक्ष्य पे, बस आप मछली की आंख बोलिए, आप, आप, आपका लक्ष्य पे आपकी नज़र होनी चाहिए और आप अगल-बगल भूल जाइए कि आपकी विषम परिस्थिति आपके ऊपर क्या कर रही है।
मछली के आँख पर।
अगर आप खुद से जुड़ जाते हैं, आप खुद को मानते हैं और अपने ऊपर विश्वास करते हैं, तो लोग आप पे विश्वास करेंगे ही करेंगे।
अभी आप हैं गिरिडीह में, हेमंत जी हैं रांची में, तो ये कोऑर्डिनेशन कैसे बैठा पाती हैं?
हाँ जी। हाँ जी।
रात को क्या सभा करने के बाद आप लोग बात करती हैं, आज मैंने ये कहा, वो बताते हैं कि मैंने ये कहा?
देखिए, मैं आपको बता रही हूँ, सर बहुत बिज़ी रहते हैं और अभी आ, मैं जानती हूँ कि उनसे बहुत कम बात हो पाती है। अभी तो वो हमारे कार्यकारी अध्यक्ष हैं। <laughs> अब तो मैं, हम लोग सिर्फ काम की बातें हो पाती और अभी बहुत ज़्यादा टाइम नहीं है हम लोग के पास। सुबह में एक बार, रात में एक बार, वो भी ज़्यादा से ज़्यादा बहुत कम समय, मतलब अब पति पत्नी वाला नहीं बोल सकते आप। अभी वो एक प्रिंसिपल सर और एक हम लोग स्टूडेंट टाइप के, वो जहाँ बोलते हैं, जो ज़िम्मेदारी देते हैं और ख़ास करके पार्टी जो ज़िम्मेदारी देती है, हम लोग उसी पे काम कर रहे हैं और उसी का निर्देश है कि हमको कहाँ पे रह के क्या काम करना है और किस किस जगह में जाना है, तो सारा निर्देश वहीं से आ रहा है।
jmm के लोग कहते हैं कि विपत्ति की उत्पत्ति है kalpana soren.
अरे वाह।
विपत्ति में jharkhand मुक्ति मोर्चा था, उसी समय उत्पत्ति हुई। हेमंत जी जब जेल से आए तो क्या कोई कॉम्प्लीमेंट आपके लिए कि तुम बहुत अच्छा बोल रही हो, अच्छा कर रही हो? हालांकि इस दौरान आप मिलने भी जाती थी जेल में।
मैं आपको बताऊँ ना कि सर पता है कैसे हैं, सर बहुत पर्सनली अगर मैं बोलूँ तो एक्सप्रेस नहीं करते हैं वो अपने, हाँ नहीं नहीं, वो हर एक उनकी जो बात होती है, हर एक बात पे कुछ ना कुछ मॉरल रहता है।
इंट्रोवर्ट है,
वो अपने शब्दों को इस तरीके से पिरोते हैं कि मैं लास्ट में उनको यही बोलती हूँ कि कुछ थोड़ा सरल भाषा में बोल देते तो ज़्यादा अच्छा होता।
घुमा कर बोलते हैं,
घुमा के बोलते हैं और बहुत इन्फेंशियल वर्ड मैं कैसे बोलूँगी, जैसे उनका बोलने का तरीका अलंकृत करके वो बोलेंगे आपको और विश्वास जताते हैं।
हम्म।
और कहीं ना कहीं मुझे लगता है कि विश्वास हुआ है और उसके लिए मुझे भी बहुत अच्छा लग रहा है कि चलिए पत्नी के तौर पे नहीं, अब एक मजबूत साथी के तौर पे और राजनीतिक में, राजनीति में आए हैं तो बहुत चीज़ें सीखनी भी हैं सर से, तो मुझे लगता है धीरे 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 उनके क्लासेस ट्यूशन लेते रहेंगे।
अब पॉलिटिक्स पे आते हैं।
हाँ जी।
गांडे से आप jmm की उम्मीदवार हैं, आपके सामने भारतीय जनता पार्टी ने मुन्नी देवी को उम्मीद, मुनिया देवी को उम्मीदवार बनाया है।
मुनिया देवी, मुनिया देवी जी।
तो उपचुनाव से ये इस चुनाव में कितना अंतर देख पा रही हैं? क्योंकि उस समय आपके साथ एक बहुत बड़ा सिंपैथी था कि हेमंत, हेमंत जी जेल में, आपके पति जेल में हैं। क्या वो सिंपैथी अभी दिख रहा है कि वो कम हो गया?
नहीं देखिए, इस बार मैं आपको बताना चाहूँगी कि एक तो चुनाव हमारा समय से पहले हो रहा है, तो मेरा एक डेढ़ महीना तो उसी में घट गया। उसके बाद चुनाव हो रहे हैं तो उसमें एक महीना और घट गया, तो मुझे ज़्यादा से ज़्यादा चार चार महीना मिला होगा, चार से पाँच ज़्यादा तो महीना मिला नहीं मुझे। और लेकिन मैंने अपनी तरफ से गांडे की जनता के लिए जो उनकी बुनियादी ज़रूरत है, खास करके क्योंकि यहाँ पर सड़कों का बहुत ज़्यादा दिक्कत था, तो मैंने सड़कों का जाल बिछाने का काम किया है और जितने सड़क मार्ग मुझसे इस वक्त पे हो सके मैंने उसको देने का काम किया। अगर आप गांडे की जनता को भी जा कर के पूछेंगे तो ऐसा काम पहले कभी नहीं हुआ है। साथ ही साथ पुल पुलिया के बात हो और ऐसी सड़क जहाँ से रोज़ लोगों का आवागमन हो। देखिए ये क्या है, रास्ता क्या है, एक जगह से दूसरे स्थान पे पहुँचने का एक मार्ग है। अगर ये बुनियादी ज़रूरतों को हम लोग पूरा नहीं करेंगे तो कौन करेगा। और मुझे मैं समझती हूँ कि इस बार मैं अपने कामों को लेकर के जनता के बीच में जा रही हूँ। और अगर आपको अगर याद होगा, क्योंकि जब पिछली बार मैंने नामांकन किया था तो उसकी चुनावी सभा में मैंने एक वादा भी किया था अपनी बहनों के लिए, बेटियों के लिए कि गांडे की विधानसभा में मैं एक डिग्री कॉलेज दूंगी और वो वादा भी मैंने पूरा किया। और बेंगाबाद में हमारे बच्चियों के लिए एक डिग्री कॉलेज के लिए उसका शिलान्यास भी हो गया है। तो मैं समझती हूँ और अभी बहुत काम करने हैं, क्योंकि अभी तो मेरी शुरुआत हुई थी तब तक ये चुनाव आ गया। तो जितने भी काम किए हैं मैंने अभी ये चार पाँच महीनों में, मुझे लगता है कि जब मैं ये लोगों को कहना चाहूँगी कि आप ये देखिए कि जब आगाज़ ऐसी है तो गांडे के लिए एक सुंदर और एक प्रगतिशील हमको विधानसभा इसे बनाना है तो उसका आगाज़ कैसा होगा। तो अभी तो कहानी शुरुआती हुई है, तो मैं आप सभी से, आपके माध्यम से भी हमारे गांडे की जनता को ज़रूर बोलना चाहूँगी कि एक बार फिर से मौका मुझे दीजिए, kalpana सोरेन के रूप में, आपकी अपनी बेटी के रूप में, आपकी अपनी बहन के रूप में, कि फिर से जिस तरीके की मैंने एक शुरुआत की है अपने कार्य के द्वारा, मैं इस तरीके की खुशहाली मैं पूरे गांडे में देना चाहती हूँ और मुझे फिर से ज़रूर मौका दीजिए।
आप जो पूरे jharkhand घूम रही हैं, पलामू से शुरू की कोल्हान तक एंट्री मारी, आप गाड़ी पर चढ़कर भाषण दे रही हैं, ऐसा लग रहा है कि विपक्ष का नेता कोई बोल रहा है।
नहीं नहीं, हुआ क्या कि मैं आपको बता रही हूँ, उसमें कुछ है नहीं। गाड़ी में ऐसे खड़े खड़े ना बहुत देर तक, क्योंकि रैलियाँ इतनी लंबी होती थी और उसके ऊपर जो आप लोगों ने कुछ फुटेज भी देखे होंगे कि मैं गाड़ी में चढ़ गई, खड़े खड़े वहाँ पे खड़े खड़े एक हाथ में करके सपोर्ट लेना थोड़ा डिफ़िकल्ट हो जाता है। तो मैंने सोचा कि यही अच्छा रास्ता है कि गाड़ी के ऊपर बैठ जाओ, क्योंकि लोग देखना अगर चाहते हैं और थोड़ा नीचे हो जाने के, इतनी हाइट भी नहीं है ना कि लंबे होते तो चलो खड़े हैं तो दूर से नज़र आ रहे हैं, तो कहीं ना कहीं उसका उपयोग किया मैंने और एक ऊंचाई स्थान में जाकर के, ऊंचे स्थान में जाकर के मैं बैठ गई और वहाँ से लोगों ने ढेर सारा आशीर्वाद भी दिया और अपनी मैंने बातों को भी रखा। तो मंच नहीं था तो कार को ही मैंने अपना और उसके बोनेट को ही अपना मंच बना लिया।
हेमंत सरकार की सबसे बड़ी उपलब्धि आप क्या मानती हैं?
विश्वास, वो विश्वास जो हमारी jharkhand की जनता ने जताया है 2019 में, और यही विश्वास जो jharkhand की जनता 2024 में भी जताएगी, क्योंकि अगर आज जितने भी कल्याणकारी काम हो रहे हैं और जितने भी उन्होंने अपने आ, कामों को धरातल पे उतारा है, उसका सीधा लाभ हमारे गरीब जनता पे पहुंच रहा है।
बीजेपी तो बोल रही है कि मिला क्या?
तो आप बताइए कि हमने दिया कितना है, इसका अगर आप हिसाब लगाएंगे ना, वो बोझ तले दब जाएंगे। मैया सम्मान योजना चलिए वो अभी की है, अभी हम बोल रहे हैं ना, अबुआ आवास किसने दिया, हरा राशन कार्ड किसने दिया, सर्वजन पेंशन किसने दिया है, बिरसा हरित ग्राम योजना किसने दिया है, सारथी योजना किसने दिया है, पशुधन योजना किसने दिया है, हमारे बच्चों के लिए सावित्रीबाई फूले की योजना किसने दी है, फॉरेन में बच्चों को भेज करके उसका एक भी रुपया नहीं लगेगा, मारांगों की स्कॉलरशिप की योजना किसने दी है। अगर गिनाने बैठेंगे
वो लोग बोल रहे हैं कि महिलाओं को बहत्तर हज़ार सालाना देने का वादा था, सोना का सिक्का देने का वादा था, बाकायदा ऐड जारी हो रहा है बीजेपी का, वो वो मिला क्या?
तो अच्छा अच्छा एक चीज़ मुझे बताइए कि आज हम लोगों ने मैया सम्मान योजना अब दे रहे हैं, नहीं करेंगे तो चलिए हमको सुनना है, लेकिन जब हम कर रहे हैं तो इनको क्यों तकलीफ हो रही है? क्योंकि इसी का तो एक स्वरूप है। आप महिलाओं को सबको मजबूती देने का काम कर रहे हैं। सोने का दाम आप बोल रहे हैं, सोने का दाम आप लोग खरीद पाइएगा? आजकल कितना है मार्केट में रेट, आप मुझे बताइए। आप मुझे ये बताइए कि ऐसी चीज़ें जो हम अपनी jharkhand की जनता के लिए सीधा लाभ उनके अकाउंट में दे रहे हैं, तो इसमें तकलीफ भारतीय जनता पार्टी को क्यों हो रही है?
बीजेपी तो कर रही है कि हम लोग ही शुरू किए पहले, मध्य प्रदेश में शुरू हुआ, उसी का कॉपी पेस्ट है। और
अच्छा अच्छा ठीक है, उनका कॉपी पेस्ट है। jharkhand में आपकी डबल इंजन की सरकार थी थी 2014 में, तो आप लोग अगर इतने इंटेलिजेंट थे, इतनी अच्छी सोच थी, तो आपने jharkhand में क्यों नहीं लाई आपकी डबल इंजन की सरकार के समय?
हम्म।
क्योंकि आप लोग कॉपी पेस्ट करते हैं तो अपना सोच थोड़ा लगाना चाहिए था, उसी समय कॉपी पेस्ट क्यों नहीं किया आपने?
वो तो कह रहे हैं कि अगर jmm को देना ही था तो पहले देते, तो चुनाव के समय दिया जा रहा है।
तो अच्छा ये बताइए कि ये jharkhand जैसे ही hemant soren जी सरकार चलाए आए, जैसे ही तो कोविड हो गया, दो साल तो उसमें निकल गए और उसमें जान माल लोगों की रक्षा हम लोगों ने सब की। तीन साल बचा, उसी समय सीबीआई ईडी सब घुस गया। और jharkhand में घुसना है, हमारे उन राज्यों में इन लोगों को घुसना है जहां इनकी अपनी सरकार नहीं होती है, क्योंकि इनको पता है कि, कि जो सोच hemant soren जी लेकर के रखे हैं, ऐसी सोच का कोई नेता है ही नहीं इनके पास में। ये हमारे jharkhand में हमारे जितने हक अधिकार हैं उसको काटने का काम करते हैं। आज hemant soren जी नियोजन नीति की हम लोग यहाँ से लेकर आए, उसको पास कराया, सरना धर्म कोड पास कराया, पिछड़ों के लिए 27% का आरक्षण पास कराया। इनके नेताओं में इतनी दम है कि इस बात को वो बोल सके कि हाँ आप सही कर रहे हैं, हम आपके साथ में हैं। आज ये बात करते हैं कि हम अपने झारखंडी मुद्दों की बात कर रहे हैं ये लोग। मैं आपको बता देना चाहती हूँ, ये ऐसे लोग हैं जो ये jharkhand का विकास कभी चाहते नहीं हैं। वो ये नहीं चाहते हैं कि jharkhand की हमारी माताएं बहनें स्वावलंबी बने, हमारी बिटिया लोग पढ़ लिख करके मजबूत बने। और आज जिस तरीके से हमारी jharkhand की नेत्रियां जो हैं, हमारे महागठबंधन के लोग जो हैं, वो जिस मजबूती से अपनी आवाज़ को बुलंद कर रहे हैं, किसके विकास के लिए? हमारे jharkhand के लोगों के लिए। तो मैं ये समझती हूँ कि ये इनका डर कह रहा है और इनकी जो नाकामी रही है पिछले पाँच साल में, जो इन्होंने कुछ काम नहीं किया, वो अब उसका सारा ठीकरा हमारे ऊपर फोड़ना चाहते हैं। तो भैया भार आपका है, भार आप ढोइए, लेकिन जो सौगातों का उपहार है और जिसका सीधा लाभ हमारी jharkhand की जनता को मिल रहा है, उसका अगर आप भो, भो, ये क्या बोलते हैं, भार उठा नहीं पाइएगा तो इसमें हमारी कोई गलती नहीं है। आपको पाँच साल सरकार आपने चलाई और उस पाँच साल में अगर आपकी नाकामी है कि आप आधी आबादी को अब जोड़ नहीं पाए, आपकी अगर नाकामी है कि आप लोगों ने हमारे वृद्धा लोगों के लिए मजबूती लाठी बनने का काम नहीं किया, हमारे लोगों को सशक्त कराने का काम नहीं किया, तो मुझे लगता है कि ये आपकी नाकामी आपको बहुत बहुत मुबारक है। और ये झारखंडी सरकार, अबुआ सरकार, अपने लोगों की सरकार है जिसमें दो साल हमारे घटे, लेकिन तीन साल में जो हम लोगों ने काम किया है वो आज ज़बान पे है लोगों के। और आज जो अब मैया सम्मान की बात कर रहे हैं, मैया इस बार तस्वीर बदलने वाली है और ये तस्वीर ये बदलने वाली है कि भाजपा का पत्ता साफ होने वाला है और महागठबंधन की सरकार अब आने वाली है।
आप कह रही हैं कि मैया भाग्य बदलने वाली है, मैया के अकाउंट में डायरेक्ट पैसा जा रहा है। BJP के प्रदेश अध्यक्ष हैं बाबूलाल मरांडी, वे लगातार कह रहे हैं कि ये बंटी बबली की सरकार है। आपको और हेमंत जी को टारगेट करते हुए ये कहा जा रहा है, आप भी ये सुनी होंगी, आपको कैसा लगता है? कह रहे हैं कि बंटी बबली मिलकर इस राज्य को ठग रहे हैं।
देखिए, वो आदरणीय हैं, बड़े हैं मुझे, मुझसे बहुत बहुत सीनियर हैं, अ, लेकिन मैं ये कहना चाहती हूँ कि अगर भाषा की मर्यादा थोड़ी वो रखें और सीनियर हैं और हम लोग तो अभी, मैं तो खास करके अभी नहीं आई हूँ, तो हम जैसे नेता लोग क्या सीखेंगे आपसे? राजनीति हर किसी को करनी है, ये क्षेत्र है, लेकिन अगर भाषा की मर्यादा रखा जाए और ऐसे शब्दों का इस्तेमाल ना किया जाए जो काल्पनिक तरीके से एक पिक्चर बनी हो, तो मुझे लगता है कि आपको समझना होगा कि आपकी भाषा से यहाँ की जनता सीख रही है, सुन रही है और उसका प्रभाव क्या पड़ेगा और आप क्या सीख दे रहे हैं। तो मुझे लगता है कि थोड़ी सी मर्यादा भाषा में रखनी चाहिए।
एक 2019 में बहुत बड़ा वादा आप चूँकि थी नहीं पॉलिटिक्स में, hemant soren के नेतृत्व वाले जो गठबंधन है वो करके आई थी नौकरी और रोजगार को लेकर। क्या लगता है कि उस मामले में आप सचमुच में आप लोग बैकफुट पर हैं? चूँकि सालाना पाँच लाख नौकरी, बेरोजगारी भत्ता का वादा हुआ था, युवा आक्रोशित हैं, पूछ रहे हैं कि ठीक है आप कर रही हैं सब कुछ हुआ, लेकिन नौकरी, बेरोजगारी भत्ता ये तो नहीं मिल पाया।
देखिए, मैं आपको इसमें एक बात बताना चाहती हूँ, क्योंकि हमारी योजना एक चल रही है सारथी योजना। सारथी योजना में क्या है, ये स्किल डेवलपमेंट का है और इसमें बच्चों को हम लोग इसमें स्किल डेवलपमेंट कराना सिखाते हैं और इसके साथ में ही जब तक आपको नौकरी आप कहीं पे काम पे नहीं लगते हैं तो आपको इस राशि से भी जोड़ा जाता है आपके हेल्प के लिए। मैं ये कहना चाहती हूँ कि जिस तरीके से आपके पास एक क्वेश्चन है, आपका क्वेश्चन का आपके पास आंसर आना ज़रूरी है, तो आंसर आने के लिए आप कोई भी माध्यम ले सकते हैं। जैसे क्वेश्चन को, प्रॉब्लम को सॉल्व करना होता है तो एक दो तीन तरीके होते हैं। आज हम अपने लोगों को, अपने भाइयों को, अपने युवा साथियों को जोड़ने का इसी में काम कर रहे हैं कि हमारी सारथी योजना के तहत में हम अपने युवाओं को, युवतियों को इससे जोड़ रहे हैं स्किल डेवलपमेंट में। और ख़ास करके इससे जिसमें जिन जिनको काम मिल गया है उनको तो काम मिल चुका है, लेकिन जिनको नहीं मिला है उनको हम लोग इसमें भत्ता देने का भी काम कर रहे हैं। और साथ ही साथ अब जहाँ तक नौकरियों की बात होती है, मैं तो आपको बोली ना कि नियोजन नीति के में के खिलाफ कौन है, नियोजन नीति के खिलाफ तो यही लोग हैं हमारे। और जब हम लोग कुछ भी करते हैं, इनको पीआईएल करना इनका फेवरेट काम है। ये लोग बस पीआईएल करवाते हैं और इन्हीं के लोगों ने ही पीआईएल करवाया है। आज jharkhand को अगर अपने मुद्दों से दूर करने का अगर किसी ने काम किया है ना, तो भाजपा ने किया है।
लेकिन ये लोग तो बोल रहे हैं कि पेपर लीक भी हो जा रहा है हर एक परीक्षा, अभी जे S S C C G L इतना बड़ा मुद्दा बना है।
आप, आप ये सोचिए कि उस एग्ज़ाम के तहत में बहुत बातें भी हुई थी कि इंटरनेट, हमारे प्रयास को आप देखिए, और एग्ज़ाम लीक हो जाना, एग्ज़ाम्स तो पहले होते भी नहीं थे, इनकी सरकार में इन्होंने कितने एग्ज़ाम्स निकाले हैं। और आज जब हम एग्ज़ाम निकाल रहे हैं उसकी कड़ी सुरक्षा हुई, जिससे मुझे लगता है कि बहुत लोगों को तकलीफ भी हुई थी इंटरनेट, और उसके लिए भी ये लोग पीआईएल कर दिए थे कि इंटरनेट आप लोगों ने बंद करवा दी। आप हमारे प्रयास, हमारी सोच को आप ध्यान नहीं देते हैं। ये हम कर किस लिए रहे थे, ताकि वहाँ पर में हम लोगों से या किसी से चूक ना हो, और ये चूक को रोकने के लिए, ये आपके चीटिंग को रोकने के लिए एक प्रयास था। और आज फिर घूम फिर करके वहीं बात पहुंच गई, हम लोग सीधा कोर्ट पहुंच जाते हैं। हमारे jharkhand का अगर विकास में अगर सबसे बड़ा रोड़ा है तो ये पीआईएल है। अगर आप पीआईएल हर चीज़ में करिएगा तो आप हम ही से पूछिएगा कि आप नौकरी नहीं दे रहे हैं, और जब हम लोग कुछ देने का प्रयास करते हैं, कुछ योजना लाने का प्रयास करते हैं, आप पीआईएल कर देते हैं। तो मतलब आप ही सबसे बड़ा अवरोधक बन गए हैं और हमारी jharkhand की जनता के साथ ये खिलवाड़ हो रहा है। अगर नौकरियाँ नहीं मिल रही हैं तो मुझे लगता है युवाओं को इस बारे में भी ध्यान देना चाहिए कि आप लोग अगर दिग्भ्रमित हो रहे हैं और अगर आप लोगों को ये किया जा रहा है तो आपको समझना होगा कि आपका भविष्य खतरे में है और हम चाह रहे हैं ये झारखंडी सरकार, ये आपकी अपनी सरकार ये चाह रही है कि आप लोगों को हम मजबूती प्रदान करें, आप लोगों का भविष्य उज्जवल हो, यही हमारे jharkhand सरकार के प्रयास है।
फिर से रिपीट होंगे तो इस पर ज़्यादा फोकस होगा,
बहुत ज़्यादा फोकस होगा, क्योंकि देखिए हमको पाँच साल में अगर आप देखा जाए तो तीन ही साल काफ़ी मिला, उसमें से पाँच महीने भी घटा दीजिए तो hemant soren जी नहीं थे, तो ढाई साल आप मान लीजिए, ढाई साल में हम लोगों ने ये काम किया है। और मैं आदरणीय hemant soren जी का और उनकी सोच का और उनके हिम्मत का और उनके संघर्षशील व्यक्तित्व का मैं बहुत आभार करना चाहती हूँ, क्योंकि वो डरे नहीं, वे झुके नहीं, लेकिन वो निरंतर प्रयासरत है समग्र विकास के लिए और jharkhand के समग्र विकास के लिए jharkhand की जनता फिर से एक ही नारा, हेमंत दोबारा करके तैयार है।
ये नारा आप ही दिए क्या? <laughs> चर्चा है कि kalpana soren जो एक मैनेजमेंट है, चुनावी मैनेजमेंट, उसमें भी बहुत योगदान रहा है।
नहीं नहीं, ऐसे देखिए, ऐसी चीज़ें जो बहुत सीधी, मैं सीधी सादी हूँ और मुझे लगता है कि सीधा नारा सिंपल हो तो ज़्यादा अच्छा हो, तो ये आप कोई भी बोल सकता है।
हम्म, कोई भी बोल सकता।
और तो एक ही नारा, हेमंत दोबारा। और जितने मैं आश्वस्त कराना चाहती हूँ आपके चैनल के माध्यम से हमारे jharkhand की जनता को कि हमारे बाकी बचे जितने भी काम हैं, जितने भी बचे हुए काम हैं, उसको hemant soren जी प्राथमिकता के तौर पर मैं उसको काम करेगी और आने वाले पाँच साल आप फिर से hemant soren जी को मजबूत करें और ये मजबूत करने के बाद आपका जो सपना है उसको पूरा करने की हम लोग जी तोड़ मेहनत करेंगे।
हम्म। अच्छा, कई चीज़ें हुई इस पाँच साल के दौरान, कई लोग jmm के जो मजबूत लोग थे वो चले गए, परिवार के भी आपके लोग चले गए, इससे क्या कमज़ोर हुआ? कभी लगा कि अब धीरे धीरे हम लोग कमज़ोर हो रहे हैं या फिर और मजबूत होते चले गए?
देखिए, जैसे कैसे मैं बोलूँ आपको, अगर एक परिवार है, उस परिवार में बहुत सारे जन रहते हैं और किसी भी तरीके से अगर कोई अपना आपको छोड़ के चला जाता है, दूर हो जाता है, तो क्षण भर के लिए तकलीफ़ होती है, लेकिन कहीं ना कहीं ये जीवन चक्र हमें ये सिखाता है कि शायद उसका साथ हमारे इस जीवन में, इस सफ़र में यहीं तक था। और ये गतिशील है हमारा जीवन और हमें निरंतर आगे बढ़ते रहना है। और निरंतर आगे बढ़ने के लिए कहीं ना कहीं आपके साथ और भी लोग जुड़ जाते हैं। और जो पहले से जुड़े हुए लोग हैं, ये विश्वास जताते हैं कि भले ही आपका अपना कहीं खो गया है, आपका अपना कहीं छोड़ करके आपको चला गया है, लेकिन आप विश्वास रखिए हम आपके पास में पूरे परिवार के तौर पे हैं। और यही झारखंड मुक्ति मोर्चा है। झारखंड मुक्ति मोर्चा का एक एक सिपाही हमारा परिवार है। और आज अगर कोई नेता छोड़ के जाता है, लेकिन उसका कार्यकर्ता झारखंड मुक्ति मोर्चा के साथ में ही है, तो मैं आपको स्पष्ट कर देना चाहती हूँ कि जो विश्वास जो नेता बनाते हैं वो होते हैं कार्यकर्ता, जो विधायक बनाते हैं, एमपी बनाते हैं, वो होते हैं हमारे नेतागण, हमारी जनता। तो मुझे लगता है कि हमारी झारखंड की जनता, हमारे झारखंड का परिवार, झामुमो का परिवार बहुत मजबूत है। और अगर कोई अपना रास्ता अपने से चुन लिया है तो ये उनका व्यक्तिगत मामला है। और मुझे लगता है कि ये लड़ाई निरंतर आगे बढ़ते रहना है, ये जीवन गतिशील है, रुकना नहीं है, कदम आगे बढ़ते रहना है, तो हम लोग रुकेंगे नहीं और अपनी इस लड़ाई को निरंतर आगे रखें।
बस दो आखिरी सवाल, एक तो ये कि गांडे की जनता kalpana soren को किस रूप में लें, वो जीत कर आएंगी तो क्या होगा? क्योंकि उपचुनाव में यहाँ एक नारा दिया गया था कि सी, सीएम के समकक्ष उम्मीदवार को आप चुन रहे हैं।
अरे नहीं नहीं, मैं तो आपको ये बोलना चाहूँगी कि आप अपनी बेटी को चुन रहे हैं। आप अपनी बेटी को इसलिए चुन रहे हैं क्योंकि आपने जो विश्वास उपचुनाव में मेरे पर जताया था, मैंने अपनी तरफ से भरपूर कोशिश किया और गांडे के स्वरूप को बदलने की कोशिश भी की है और हुआ भी है। अगर आप धरातल में जाकर देख लीजिए तो हुआ भी है। तो मैं अपने कामों के वजह से और मैं अपने वादों के वजह से और मैं उनका जो लोगों का विश्वास है, गांडे की जनता का विश्वास है मेरे ऊपर, उसको मैं लेकर के आगे बढ़ रही हूँ। मुझे लगता है कि गांडे की जनता इस बार ढेर सारा आशीर्वाद और प्यार और दुआएं देने वाली है।
बस एक आखिरी सवाल, आपने कहा कि राजनीति में भाषा की मर्यादा बनी रहनी चाहिए।
हाँ जी।
अभी एक पॉलिटिक्स हो रहा है, बहुत बयान वायरल हो रहा है, जामताड़ा के विधायक हैं इरफान अंसारी, उन्होंने सीता सोरेन के खिलाफ बयान दिया है, रिजेक्टेड माल का है, बीजेपी प्रेस कॉन्फ्रेंस करके अभी जिस दिन नॉमिनेशन था उसका, आप इसे कैसे देखती हैं?
क्या? अच्छा, ये कब हुआ? अच्छा।
क्या सचमुच में मर्यादा गिर रही है भाषा?
देखिए, मैं तो यही सबसे अपील करना चाहूँगी, मैं तो इसके इसको मैंने देखा भी नहीं है, लेकिन मैं ये अपील करना चाहूँगी कि हर किसी को, चाहे पक्ष हो या विपक्ष हो, सभी को एक हमें अपनी भाषा शैली पे थोड़ा ध्यान रखना चाहिए, क्योंकि आप एक प्रतिनिधित्व करते हैं किसी एक जगह को, या और मुझे लगता है कि स्त्री हो या पुरुष, आपकी आपसे आपकी आने वाली पीढ़ी आपसे सीख रही है। अगर आप इस तरीके से करेंगे जिस तरीके से आपने बताया हमारे आदरणीय सर नहीं बाबूलाल जी जैसे वो हम लोगों को बोलते हैं, तो मैं ये समझती हूँ कि थोड़ा सा आप अगर ऐसा करिएगा, आपको देख करके कोई और करेगा, उसको देख के कोई और करेगा, उसको देख के और करेगा, इसका अंत नहीं है।
हाँ जी। अच्छा।
तो इसलिए मैं आदरणीय हमारे बड़े लीडर सबसे सबसे अनुग्रह करना चाहूँगी और अनुरोध करना चाहूँगी और विनम्र अनुरोध है कि आप ऐसे ऐसी शुरुआत ना करें। अगर आप ऐसी शुरुआत कर रहे हैं तो माहौल ख़राब हो तो उससे बाकी लोग भी सीखते हैं, तो कहीं ना कहीं ये बहुत तकलीफ़ देता है हर किसी को।
बिल्कुल, ये kalpana soren थी जो गांडे से jharkhand मुक्ति मोर्चा की प्रत्याशी हैं और लगातार कैंपेनिंग है और बहुत व्यस्त शेड्यूल से इन्होंने समय निकाल कर दिया, उसके लिए बहुत शुक्रिया।
बहुत बहुत धन्यवाद।
शुक्रिया मैम।
The Followup.in. Like, share, and subscribe. www.thefollowup.in.